करनाटक में भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनने के बाद भी सरकार बनाने की दोड़ में कॉंग्रिस से पिछड़ गई मंगलवार कुरोजानों में काफी देर तक भाजपा ही बहुमत के आसपास थी लेकिन दोपहर के बाद वो 104 सीटों पर रुख गई बहुमत से भाजपा के 9 सीटे दूर रहने का फाइदा कॉंग्रेस ने उठाया उसने गोवा में घाले का सभग याद रखा जहां वह सबसे बड़ी पार्टी होने के बावजूद सरकार नहीं बना पाई थी कॉंग्रेस ने 78 सीटों के बावजूद फुर्ती दिखाते हुए 38 सीटों वाली जनता दल सेकुलर को समर्थन का एलान कर दिया अचानक बदली स्तथी के बावजूद येदी युरप्पा ने कहा कि 100% भाजपा ही सरकार बनाएगी येदी युरप्पा ने राजपाल से मुलाकात करके सबसे बड़ी पार्टी होने के नाते सरकार बनाने का दावा ठोक दिया इसके महस 15 मिनट बाद येदी युरप्पा और कुमार स्वामी ने भी सरकार बनाने का दावा पेश किया आपको बता दे कि 14 साल पहले 2004 में भी ऐसी ही इस्तिती सामने आई थी, तब भाजपा को 89, कॉंग्रेस को 65 और जेडियेस को 58 सीटे मिली थी, इसके बाद जेडियेस और कॉंग्रेस ने मिलकर सरकार बनाई थी, जो 20 महिने ही चल पाई थी Light of Nation के लिए अंकिता जैन की रिपोर्ट